एक वार्षिक सोसाइटी में चुनाव आयोग का संगठन या प्रतिनिधि सभा की बैठक का आयोजन तरह की जांच करना। आवश्यक स्वतंत्रतावादी सामाजिक क्रांति, स्वतंत्रतावादी पृष्ठभूमि, अभिव्यास और उद्देश्य और इसके विकास और खुलासा की अर्थव्यवस्था का संगठन पूंजीवादी और राज्य प्रणाली के एक अनिवार्य परिवर्तन को अपरिहार्य बनाता है। ये परिवर्तन आवश्यक रूप से दोनों को खत्म करने और नई अर्थव्यवस्था और अराजकतावादी समाज की मौलिक नींव रखने या उसके प्रतिमाच में लोकतांत्रिक समाजवाद का अर्थ है। सार्वभौमिक मानव इतिहास के दिए गए चरण में न तो अराजकतावादी और न ही उदारवादी कम्युनिस्ट समाज को एक दिन में, न ही एक दिन में, न ही विश्व स्तर पर एक सिंक्रोनाइज तरीके से महसूस किया जा रहा है। सामाजिक क्रांति एक ही समय में दुनिया के प्रत्येक देश में एक साथ नहीं होगी। भौगोलिक, जलवायु, जातीय, जनसांख्यिकीय स्थितियों, औद्योगिक विकास, प्राकृतिक संपदा, कच्चे माल की मौजूदगी या नहीं, कृषि संभावनाओं, पर्यावरणीय परिस्थितियों के बाद से यह एक ही प्रकार या पैटर्न के आधार पर एक समान हो सकता है। मानसिकता और संस्कृति इत्यादि इसके रचनात्मक रूप को प्रभावित करेंगे, यहाँ तक कि सैप और लिबरेटरी ओरिएंटेशन के निर्धारण प्रभाव के तहत, जिसके कारण इसके घनत्व और संकेतित विशेष विशेषताओं के अनुसार वे न केवल सार्वभौमिक रूप से दिखाई देते हैं, बल्कि प्रत्येक देश में एक निरंतर सुधार और सामंजस्यपूर्ण संतुलन की तलाश में बहुमुखी, एकाधिक और बहुलवादी प्रोफाइल और पहलुओं के तहत प्रणाली और इसकी नई संरचनाएं। लेकिन अराजकतावादी या अराजकतावादी समाज की आवश्यक विशेषताओं और उस तक पहुंचने के लिए व्यवहारिक और प्रभावी साधनों और प्रक्रियाओं के साथ वास्तविकता को पकड़ने और इसमें एक गहरी रोश को खोलने के लिए मजबूत फलन के दृष्टिकोण के साथ मजबूत और स्पष्ट दिशा निर्देशों के साथ प्रकट होना चाहिए। कल मुक्त, आज से शुरू। नई स्वतंत्रतावादी अर्थव्यवस्था और अराजकतावादी समाज का उद्देश्य सामाजिक समानता और मानवीय एकजुटता के वातावरण में प्रत्येक व्यक्ति की स्वतंत्रता और कल्याण होना चाहिए। इस छोर को प्राप्त करने के लिए राज्य के सभी प्रकार के तानाशाही के तहत गायब हो जाना, भले ही इसे क्षणिका कहा जाता है, पूंजीवाद के सभी आधिकारिक संस्थानों में अपरिहार्य है। निजी संपत्ति की सामाजिक वर्गों, रैंकों, पदानुक्रमों और विशेषाधिकारों द्वारा व्यक्ति के शोषण और उत्पीड़न के सभी रूपों और प्रक्रियाओं, कर्मचारी का। यद्यपि किसी देश में सामाजिक क्रांति दुर्भाग्य से अपने प्रारंभिक चरणों में कुछ निश्चित परिस्थितियों से परे नहीं हो सकती है, जो अनिवार्य रूप से देश की विशेषताओं को लागू करेगी और इसका मतलब है कि ये उस समय टूट जाती है या होती है जब कम से कम आर्थिक क्रम में, चूंकि विश्व स्तर पर मानी जाने वाली अर्थव्यवस्था का निर्माण या विकास एक पल में नहीं होता है, इसलिए पहले क्षण में अपने उपजाऊ पदचिन्ह को छापने और अपनी दृढ़ता से परिभाषित करने के लिए अराजकतावादियों की ओर से चिंता का विषय होना चाहिए। वास्तविकता में अधिकतम पर्याप्तता, उपलब्धियों और उदारवादी विकास में अनुवाद करें।
और आदर्श वाक्य होना चाहिए, सभी के लिए स्वतंत्रता, रोटी, कपड़े, आवास, संस्कृति और मनोरंजन, प्रत्येक के लिए उसकी आवश्यकताओं के अनुसार, प्रत्येक साधन के अनुसार। यह सभी आंतरिक बाधाओं को नष्ट करने और दूर करने के लिए आवश्यक होगा। अधिनायकवाद और शोषण के अतीत से बचे, जो नए समाज के मुक्त संगठन के विरोध में हैं। और ये देश की सामाजिक क्रांति का समर्थन करने वाली विश्व क्रांतिकारी एकजुटता पर ज्यादा भरोसा करना संभव नहीं होगा, खासकर अगर इसे एक निश्चित अराजकतावादी प्रमुख प्रवृत्ति के साथ प्रस्तुत किया जाए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रमुख ब्लॉकों से सभी सहायता उपग्रह की ओर बढ़ेगी। और ये भी कहा जाना चाहिए कि किसी भी गहन क्रांतिकारी बदलाव में उद्देश्यों के लिए सबसे उपयुक्त संरचनाओं के समायोजन के लिए प्रायोगिक परीक्षण प्रायोगिक परीक्षण की अवधि है, जिसका उद्देश्य क्रांतिकारी परिवर्तन वर्तमान और परीक्षण के लिए इसके मूल्य को डालता है। और क्षमता और निर्माण के लिए क्षमता, कंपनी के अस्तित्व और मुक्त कामकाज को सुनिश्चित करें। पहले क्षण से ये आवश्यक है कि उत्पादन, आपूर्ति, प्रदर्शन, उत्पादकता में वृद्धि, उत्पादकता को सुनिश्चित करना, उत्पादक श्रमिक वर्ग का शोषण किए बिना, उसे बिना थकाए, बिना काम के मानकों को अलग किए बिना। सामाजिक क्रांति और इसके समेकन और इसके प्रगतिशील विकास के भविष्य के चरणों की तत्काल विजय बहुत हद तक श्रमिकों के अपने सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और वैचारिक प्रशिक्षण पर निर्भर करेगी, जिसे हम व्यक्तिगत और विश्व स्तर पर विशिष्ट क्रांतिकारी और उदारवादी क्षमता कह सकते हैं। माना जाता है, नए आदेश का आवश्यक कारक स्वतंत्र और आत्म जागरूक व्यक्ति होना चाहिए। किसी भी प्रकार की अर्थव्यवस्था पहले से ही ये सब कुछ नहीं छोड़ सकती। मान लीजिए कि पूंजीवादी और राज्य व्यवस्था अराजकतावाद से ग्रस्त है। हमारा लक्ष्य स्वतंत्रता में रहना और हर संभव प्रयास करना है ताकि हर कोई इसका आनंद ले सके और आनंद ले सके। समान परिस्थितियों में भूमि, प्रकृति और लोगों की एकजुटता का प्रयास प्रत्येक और हर व्यक्ति को बिना किसी भेद के प्रदान कर सके। सामाजिक अराजकता का व्यापक स्वागत। उन्हीं कारणों से लोकतांत्रिक समाजवाद का अभिन्न समाजवाद की हमारी अवधारणा व्यापक और व्यापक नहीं है, न ही एक पक्षीय और न ही इसकी संभावनाओं और व्यावहारिक अनुप्रयोग के तौर तरीकों में एक समान। सामाजिक संगठन के अनुरूप, चाहे पारस्परिक, सामूहिकवादी, सहकारी आदि हों, बशर्ते कि शोषण की सभी जड़ों को उनसे बाहर रखा गया हो। मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करने और लोगों को अधिक से अधिक स्वतंत्रता और सबसे अच्छी तरह से भलाई का आश्वासन देने के लिए आर्थिक तौर तरीकों के प्रयोग की आज़ादी अराजकतावादी समाज में एक खुला रास्ता होना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, स्वाभाविक रूप से उन्हें जाने के लिए पूरे उत्पादकों के सहअस्तित्व और मुक्त उत्पादकों और एकजुटता वाले उपभोक्ताओं के संघ के आधार पर सामान्य प्रणाली। प्रयोग की स्वतंत्रता, समाजीकरण, पारस्परिकतावादी, अराजकतावादी, प्राउडॉन, अराजक सामूहिकवादियों, अराजकतावादियों, बाकुनिन आर.
मेला, प्रयोगवादी कम्युनिस्ट या अराजकतावादी कम्युनिज्म, अराजकतावादी, क्रोपोटकिन माल्टास्टा, सहकारी, नहीं, व्यवसायी आदि। स्थानीय, काउंटी, क्षेत्रीय या राष्ट्रीय स्तर पर यह संभव हो सकता है। उदारवादी व्यवस्था के भीतर अनिवार्य रूप से सत्ता विरोधी अराजक सिद्धांत, मौलिक रूप से स्वायत्त और संघीयवादी की रक्षा करना, और विशेष रूप से अगर ये समझा जाता है, जैसा कि तार्किक रूप से मुक्तिवादी है, कि मानव विकास और सामाजिक रूपों का ठहराव नहीं है और कोई भी आर्थिक संरचना निश्चित और अपरिवर्तनीय नहीं मानी जा सकती। हमेशा अधिक स्वतंत्रता, अधिक भलाई, हर चीज की अधिक प्रचुरता, अधिक पूर्णता और मानव समूह के व्यक्ति के सामाजिक समूह के व्यक्ति के पूर्ण विकास के लिए सबसे इष्टतम परिस्थितियां, जैसे कि अराजकतावादी समाज का उन्मुखीकरण और उद्देश्य होना चाहिए। स्वतंत्रतावादी सामाजिक और आर्थिक संगठन, स्वतंत्रतावादी सामाजिक और आर्थिक रेखाचित्र। सामाजिक आधार के बिना अर्थव्यवस्था का विकास नहीं हो सकता, और जहां मनुष्य या समूह मौजूद है, समाज उसी से अस्तित्व से उत्पन्न होता है। आवश्यकताएं प्रस्तुत की जाती हैं, उनकी सरल और प्राकृतिक जैविक व्यवस्था द्वारा, यहाँ तक कि सामान्य विमान में प्रकट होते हुए, सामूहिक सेट को पार करते हुए, लोगों को खुद को एक आदेश या नियामक सिद्धांत प्राप्त करने के कर्तव्य के रूप में देखा जाता है। कम से कम मानव सह अस्तित्व के साथ संगत, चाहे वह स्वतंत्र रूप से स्वीकार किए गए और सचेत रूप से सहमत या अनुबंध के आधार पर हो, स्वेच्छा से लागू किया गया हो। अराजकतावादी गर्भाधान में कम से कम एक में जो मुक्त संधि द्वारा आयोजन के आधार को स्वीकार करता है। उदारवादी साम्यवाद वह प्रणाली या संरचनात्मक तंत्र है जो समाज के गठन और विकास को अधिक व्यवहार्य बनाता है, तीक्ष्ण मुद्राओं के आधार पर रहस्यवाद के बिना स्पष्ट यथार्थवाद के साथ व्याख्या करता है। उनका अर्थ और सामग्री, नए समाज का आधार, मुक्त कम्यून, नए स्वतंत्र सामाजिक संगठन की आधारशिला या जीवित कोशिका, हमारे लिए व्यक्ति, समूह, सामूहिकता के अलावा संघ मुक्त कम्यून है। स्वतंत्र कम्यून हर एक नागरिक द्वारा गठित सामान्य सामाजिक समन्वय का कार्य हो सकता है, बस प्रशासनिक पहलू में सत्ता या राजनीतिक संस्थान का नहीं, बल्कि स्थानीय क्षेत्रीय स्तर पर समाज सेवा का। उनके कार्यों को उन संकल्पों और निर्णयों के अनुरूप होना चाहिए जो सांप्रदायिक मुक्त विधानसभाओं ने स्वयं आपसी सहमति से लिए हैं। सांप्रदायिक संगठन से सभी अधिनायकवाद और सभी नौकरशाही को निर्वासित किया जाना चाहिए। मुक्त समुदाय के काउंटी, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय संघों का गठन एक देश या एक विशिष्ट भौगोलिक और जातीय क्षेत्र के सामान्य स्तर पर किया जा सकता है और अंतर्राष्ट्रीय रूप से संगठित हो सकता है। कम्यून को अपने आप में राजनीतिक शक्ति और कम सही शक्ति पर ध्यान केंद्रित नहीं करना चाहिए, जिसे बिल्कुल भी गायब होना चाहिए। क्रांतिकारी शक्ति भी नहीं।
सभी राजनीतिक शक्ति को समाप्त कर दिया जाना चाहिए और किसी को भी इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। न ही कम्यून में आर्थिक स्वामित्व होना चाहिए, जो इसके भौगोलिक और ऐतिहासिक शब्द को एक बंद संरक्षण या एक जागीर बनाता है। प्रत्येक कम्यून को एकजुटता के लिए खुला होना चाहिए, इसका अभ्यास करना चाहिए और इसे प्राप्त करना चाहिए, इस सिद्धांत के आधार पर कि सभी प्राकृतिक या निर्मित या निर्मित धन, सभी उत्पाद, उपकरण या सामग्री सामान सामान्य विरासत हैं और सभी के निपटान में बने रहते हैं। इसके उपयोग को विनियमित किया जा रहा है। सामूहिक नियमों द्वारा स्वतंत्र रूप से और स्वेच्छा से स्थापित किया गया क्रांतिकारी संघ और उसके कार्यों का जीव जो सबसे अच्छा काम कर सकता है और समाजवादी समाजवादी समाज में इसके कार्य को सुनिश्चित कर सकता है, वह है क्रांतिकारी सिंडिकेटिस्ट ट्रेड यूनियन, जो उद्योग, खेतों, खानों, प्रयोगशालाओं और केंद्रों से मुक्त श्रमिकों से बना है। अनुसंधान और खोज, तकनीकी विशिष्टताओं की स्थानीय, काउंटी, क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संघों में शाखा और उद्योग द्वारा समूहीकृत यूनियनों और सीधे प्रबंधन, उनके जिम्मेदार नियंत्रण, कारखानों और कार्यशालाओं, क्षेत्रों, खानों, मरीनाओं, वैज्ञानिक और तकनीकी संस्थानों के तहत वे सभी लेख और समाज और उसके घटकों के लिए आवश्यक चीजों के उत्पादन को सुनिश्चित करने में सक्षम शरीर हैं। जरूरतों के अनुसार वे अपनी ताकत और क्षमता के अनुसार और किसी का या किसी विशेषाधिकार के शोषण के बिना प्रत्येक के योगदान के साथ बहुतायत बनाने के उद्देश्य का पीछा करते हुए खुद को महसूस करते हैं और खुद को प्रस्तुत करते हैं। सभी सामग्री, आर्थिक और तकनीकी संसाधन, निर्मित लेख, कृषि, पशुधन, मछली पकड़ने के उत्पाद आदि पर विचार किया जाना चाहिए और वितरण, विनिमय के लिए उपयुक्त और सबसे उपयुक्त एजेंसियों के माध्यम से आम को उपलब्ध कराया जाना चाहिए। और सबसे समान वितरण यूनियनों के संघों का निर्माण उत्पादन की श्रेणियों से हो सकता है, चाहे औद्योगिक, किसान आदि या सार्वजनिक सेवा, डाक सेवाएं, संचार, परिवहन और अन्य। पूंजीपति और पूंजीवादी और अधिनायकवादी संरचनाओं के लुप्त होने के साथ सामाजिक क्रांति को एक नया आर्थिक क्रम स्थापित करना होगा, जो जरूरी रूप से काम के अन्य तौर तरीकों, विनिर्माण लिटिगेशन, व्यावसायिक पुनर्संरचना, उत्पादन के विभिन्न विशिष्टताओं को लागू करेगा। पेशे या उद्योग द्वारा न तो ट्रेड यूनियनों के पास कारखाने, मशीनरी या निर्मित उत्पादों की राजनीतिक शक्ति या संपत्ति होगी। अराजकतावादी स्वामित्व को अराजकतावादी समाज में जड़ लेने की अनुमति नहीं होनी चाहिए। स्वप्रबंधन कार्य और उत्पादन समारोह का सबसे अच्छा और सबसे तर्कसंगत संगठन सुनिश्चित करने पर आधारित होना चाहिए, जो उच्च स्तर की सचेत और स्वैच्छिक व्यक्तिगत और पेशेवर जिम्मेदारी द्वारा नियंत्रित होता है।
कारखाने, कंपनी, कार्यशाला या उत्पादक समुदाय के स्वप्रबंधन समितियों या आयोगों को नियोजित कर्मियों द्वारा सीधे नियुक्त किया जाएगा। आवधिक नवीकरण के अधीन और निरस्त होने योग्य है। नौकरशाही को समितियों और हर जगह से निर्वासित किया जाना चाहिए। किसी भी परिस्थिति में समान तकनीकी या विशिष्ट कार्मिकों को कमांड का दर्जा नहीं दिया जाना चाहिए। हम किसी भी तकनीकी या विशेष व्यक्ति को ज़िम्मेदारी से नौकरी के आरोप में, जो किसी समान पद पर अन्य श्रमिकों पर विचार करना चाहते हैं, यूनियनों को सभी शक्ति के सिद्धांत को स्वीकार करने के खिलाफ व्यक्त करते हैं, जैसे कि इसे दिशा निर्देश देना। नैतिक और प्रभावी उत्पादकों, सामान्य भलाई की सेवा में काम कंपनी के काम में सहयोग करते हैं। वितरण और खपत। जिस सामाजिक संगठन का हम बचाव और वकालत करते हैं, उसका उद्देश्य औद्योगिक या व्यावसायिक लाभ लाभ नहीं होना चाहिए। किसी भी समूह, कबीले, संस्था या निकाय द्वारा जोड़ तोड़ या एक अधिकार होना चाहिए, लेकिन फेडरेशन या कम्युनिटी ऑफ़ कम्युनिटी के भीतर आम अच्छा स्वतंत्र और एकजुटता में। दूसरी तरफ़, हम समझते हैं कि अराजकतावादी समाज के आर्थिक रूपों और तंत्रों को एक कठोर कवच, एक अखंड शासन और अचल संरचनाओं में एम्बेडेड नहीं किया जाना चाहिए। धन, माल, भूमि, मशीनों और उत्पादों के समुदाय के गैर शोषण के मूल सिद्धांत का सम्मान करते हुए सब कुछ उपलब्ध कराया जाना चाहिए और व्यक्तिगत और आम उपभोग और उपयोग करना चाहिए। और इसलिए संघ और एकजुटता के भीतर स्वतंत्रता, रोटी, संस्कृति और स्वतंत्रता सभी के लिए बेहतर गारंटी और आश्वासन होगी। कृषि और विनिर्मित उत्पादों का सामान्य समन्वित और खुदरा वितरण उपभोक्ता संघों या संघों द्वारा आपूर्ति गोदामों और थोक आपूर्ति के आधार पर सुनिश्चित किया जा सकता है, जहां उत्पादन संघ और समुदाय उत्पादों की आपूर्ति और जमा कर सकते हैं और उपभोक्ता सहकारी समितियों और दुकानों या केंद्रों के माध्यम से खुदरा वितरण के लिए योग्य सभी व्यावसायिकता से छूट। पुनरुत्थान के संगठन, संकलन, उत्पादन सामूहिक और यहाँ तक कि मिश्रित उत्पादन और उपभोग समूह, विशेष रूप से कृषि, ग्रामीण और किसान वातावरण में महत्वपूर्ण जीवों के रूप में नई अर्थव्यवस्था के निपटान और विकास के उपयुक्त और प्रभावी साधनों के बीच एक महत्वपूर्ण कारक भी हो सकते हैं। व्यावसायिकता के बिना या नई एकजुटता अर्थव्यवस्था में मुक्त सहयोग के सिद्धांत पर काम करना सहमति, जीवित सामूहिक साम्यवादी, अराजकतावादी बोध की व्यवहारिक और प्रभावी अभिव्यक्ति के रूप में उदारवादी प्रकार की सामूहिकता को स्पेनिश क्रांति के दौरान पारमार्थिक ऐतिहासिक यथार्थवाद की दी गई स्थिति में पेश किया जा सकता है, जो लोगों के आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने के लिए कुशल जीवों को प्रदर्शित करता है। इन सबसे ऊपर यूनियनों और अन्य सांप्रदायिक संगठनों के साथ मिलकर काम करना, एक दूसरे के पूरक और एक दूसरे में भाग लेना, इसकी परिभाषित क्षेत्र और संबंधित विशेषता में समाज या समुदाय के लिए निहित आर्थिक और सामाजिक आवश्यकताओं और कार्यों।
सामाजिक और आर्थिक परिषद, उपयोगिता, सूचना और सांख्यिकी, तकनीकी मार्गदर्शन, उपयोगिता के पूरक संगठनों के बीच अधिक परिपूर्ण संगठनात्मक तौर तरीकों, स्थानीय और सामान्य समन्वय की खोज, व्यवहारिक पाठों की तुलना में समान विविध अनुभवों से प्राप्त उत्पादन और खपत, शोषण और आर्थिक विकास की संभावनाओं का अध्ययन और नए धन के शोषण का सामान्य रूप से सामना करना पड़ सकता है। स्थानीय, काउंटी और क्षेत्रीय आर्थिक परिषद हो सकती हैं, जो संघ की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की सामान्य परिषद के लिए अग्रणी है। इन आर्थिक परिषदों में कोई कार्यकारी शक्ति नहीं होनी चाहिए, लेकिन केवल एक सलाहकार और सलाहकार मिशन है। उनका गठन कम्यून, यूनियनों, सामूहिक सहकारी समितियों और उपभोग केंद्रों, तकनीकी और सांस्कृतिक संगठनों द्वारा नियुक्त प्रतिनिधियों द्वारा किया जा सकता है। जिस सामाजिक संगठन का हम बचाव और वकालत करते हैं, उसका उद्देश्य औद्योगिक या व्यावसायिक लाभ लाभ नहीं होना चाहिए। किसी समूह, कबीले, संस्था या निकाय द्वारा जोड़ तोड़ या एक अधिकार होना चाहिए, लेकिन आम अच्छा है। इन परिषदों के सदस्य, जिन्हें सामाजिक और आर्थिक परिषद भी कहा जा सकता है, को संबंधित निकायों द्वारा नियुक्त किया जाएगा और उन्हें एक नवीकरणीय और निरर्थक अस्थायी आधार पर प्रत्यायोजित किया जाएगा। सामाजिक और आर्थिक परिषदों के बीच आवश्यक सामग्री, उत्पादक, संबंधित सांस्कृतिक और कलात्मक जरूरतों आदि को ध्यान में रखते हुए जो वहां बन सकता है, वह भोजन, आवास का, कपड़ों का, कृषि और पशुधन उत्पादन का है। और वानिकी, खनन, मछली पकड़ने, परिवहन, संचार, ग्राफिक कला, प्रेस और किताबें, धातुकर्म और इस्पात उद्योग, पानी, बिजली और मकसद शक्ति, रसायन उद्योग की, कांच और मिट्टी की शाखा की, लकड़ी की शाखा की, निर्माण की, की स्वास्थ्य की, संस्कृति, कला और मनोरंजन की, की विज्ञान, अनुसंधान और तकनीकों की, गोदामों की, क्रेडिट और एक्सचेंज, विदेशी संबंध, आयात और निर्यात, जो अपने स्थानीय, सांप्रदायिक, संघ, सामूहिकता, सहकारी समितियों और स्वायत्त समूहों की शाखाओं के माध्यम से बिना किसी केंद्रीयवाद के नीचे से ऊपर तक में इंटरव्यू किए जाएंगे। कार्यकारी शक्तियों के बिना स्वायत्त संस्थाओं और निकायों के समन्वय और एकजुटता के लिए एक सामान्य परिषद। हमारे द्वारा सूचीबद्ध विभिन्न परिषदों के नाम उन लोगों से भिन्न हो सकते हैं जो हम देते हैं। युग्मन में अधिक या कम चौड़ाई होती है। विशेषता द्वारा सीमांकन या संकेत किए गए लोगों की तुलना में अधिक विविध या सिंथेटिक, और उन्हें हमेशा संयुक्त दलों के बीच, इच्छुक पार्टियों के बीच, सीधे, बिना किसी लाग लपेट के अपनाया जाएगा। सामान्य विचार। जब इन तौर तरीकों या सूत्रों का चित्रण या स्केचिंग करते हैं तो हम ऐसा करते हैं कि अधिनायकवादी या अराजकतावादी या कम्युनिस्ट समाज में सत्तावादी प्रभावों और यादों को दूर करने, केंद्रीकरण, अवशोषित और एक अधिकार करने की मुख्य चिंता के साथ और स्वतंत्रता, स्वायत्तता देने की इच्छा से जीवित, संरचनात्मक, कार्यात्मक, व्यवहारिक सामग्री और अधिक प्रगति और चढ़ाई में सुधार के उत्तेजक।
हम पुरुष और महिला में परिवर्तनशील और रचनात्मक सामाजिक गतिशील ऊर्जा को स्वाभाविक रूप से अपनी अंतरात्मा में एक अभिन्न अंग के रूप में, व्यक्तिगत रूप से और एक स्वायत्त इकाई के रूप में समुदाय के साथ स्वेच्छा से समग्र रूप से जुड़े हुए हैं। यदि परिवर्तन के चरणों में और साम्यवाद के पूर्ण एहसास की ओर, जबकि औद्योगिक और कृषि विकास विभिन्न कारणों से पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुँचा है, तो सभी प्रकार के उत्पादों की जमाखोरी या दुरुपयोग के बिना सुप्रबंधन और मुफ्त व्यक्तिगत अधिग्रहण बनाने के लिए ये माना जाता है कि लागू समाजीकरण, सामूहिकता या असंगत साम्यवाद की प्रणाली के भीतर वितरण और खपत का एक नियमितीकरण आवश्यक नहीं था। यह सबसे तर्कसंगत और न्यायपूर्ण होना चाहिए। हम एक ही राय के हैं, अगर सुविधा या सुविधा पारिश्रमिक की उपयोगिता पर विचार किया जाता है क्रय सुविधाएँ प्रदान करने के लिए। हम उसके खिलाफ हैं क्योंकि हमें डर है कि पारिश्रमिक, अगर यह बराबर नहीं है, और यहाँ तक कि मोटे तौर पर आय में गिर जाएगा, स्वार्थ और विद्वेष जगाएगा और लंबे समय में असमानताओं को फिर से जीवित करेगा। उदारवादी समाजशास्त्र में पहले से ही बहुत विवादास्पद धन का अस्तित्व हमारी राय में उचित भी नहीं है। यदि बॉन्ड या वाउचर के आधार पर एक मौद्रिक चिन्ह स्थापित किया जाता है तो इसे बैंकिंग प्रकार के निकाय में केंद्रीकृत नहीं किया जाना चाहिए, बल्कि जब इन वाउचर या मुद्रा बॉन्ड को सांप्रदायिक रूप से और सामान्य रूप से जारी किया जाता है तो उन्हें अवश्य करना चाहिए उन सभी में क्रय और विनिमय मूल्य के अधिकारी। मौद्रिक संकेत के मूल्यों का संचय प्रजातियों या उत्पादों में एक शक्तिशाली, अधिक महत्वपूर्ण या अधिक समृद्ध समुदाय या कंपनी के कम्यून के हिस्से पर जो भी अधिक विकसित क्षेत्र का है, का संचय उसी तरह की केंद्रीकरण और एकाधिकार से बचा जाना चाहिए और संघर्ष किया जाना चाहिए। यदि एक सामान्य आर्थिक योजना स्थापित करने के लिए आवश्यक हो जाता है तो यह सुनिश्चित करना आवश्यक होगा कि योगदान करने वाले पक्ष या इकाइयां या जिनकी सहायता और संसाधन आवश्यक हैं या प्रभावित हो सकते हैं, बलिदान नहीं किए जाते हैं और इससे पहले स्वीकार करते हैं, क्योंकि यदि सामान्य इच्छा और प्रकट होती है तो आय एक प्रभावी और निर्विवाद शक्ति की सर्वशक्तिमानता के साथ उत्पीड़न या आय का जोखिम बढ़ेगा और विद्रोह एक अनिवार्य रक्षात्मक प्रतिक्रिया के रूप में सामने आएगा। सामाजिक जीवित जीव की तरह होना चाहिए जिसमें सभी कोशिकाएं या उनके समूह, सभी अंग उनके कार्य को पूरा करते हैं, जीवन और स्वास्थ्य सुनिश्चित करने के लिए, इस अंतर के साथ कि लोगों के सामाजिक जीव और स्वायत्तता से प्रकट होता है, स्वयं के साथ योगदान देता है व्यक्तित्व को समृद्ध करने और इसे महत्वपूर्ण बनाने के लिए और अपनी बुद्धिमत्ता, कारण और ज्ञान के साथ इसे चेतना, मानवतावाद, सामंजस्यपूर्ण विकास, रचनात्मक और ऊर्ध्वगामी बनाने के लिए।
जिस सामाजिक संगठन का हम बचाव और वकालत करते हैं उसका उद्देश्य औद्योगिक या व्यावसायिक लाभ लाभ नहीं होना चाहिए। किसी समूह, कबीले, संस्था या निकाय द्वारा जोड़ तोड़ या एक अधिकार होना चाहिए, लेकिन आम अच्छा है। हमसे दूर का दिखावा है जो निरर्थक होगा। अपरिवर्तनीय दिशा निर्देशों में परिभाषित करने के लिए व्यापक स्ट्रोक में भी नहीं और बहुत कम मिनट विस्तार में। अराजकतावाद के सामाजिक, नैतिक और आर्थिक आधार हम उसी भ्रम के कारण राजनीतिक शब्द का उपयोग नहीं करते हैं। जिस तरह से ये उधार देता है, जैसा कि लोकतंत्र को उधार देता है। इतिहास के विकास को हम जानते हैं कि एक निरंतर आरोही रेखा का अनुसरण करना, बल्कि अविचलित ट्रेस और विरोधाभासों से भरा है, और ये उनके माध्यम से है कि नए सामाजिक और आर्थिक रूप और चेतना और चेतना का विकास, मानव नैतिकता दूर हो जाती है और मानव नैतिकता के नए रूपों, संरचनाओं और जागरूकता को रास्ता देती है, दूर हो जाती है और नए रूपों, संरचनाओं और अवधारणाओं को रास्ता देती है, जिसका सामाजिक जीवन और उसके नवीकरण में एक नया अस्तित्व होता है, और रूपों, नए की स्थायी रचनात्मक गतिशीलता प्रत्येक शहर और दुनिया में प्रत्येक समय की वास्तविकताओं पर इसके मॉड्यूलेशन और इसकी छाप को अंकित करता है। ये जीवन की बहुत ही द्वंद्वात्मकता है जो उन कीटाणुओं को पैदा करती है जो प्रगति को गति देते हैं, प्रत्येक व्यक्ति के मस्तिष्क, विवेक और इच्छा शक्ति से गुजरते हैं और रूपों में नए पंचांग वास्तविकताओं को आकार देते हैं। अराजकतावादियों से सावधान रहें। सभी दुस्साहसी प्रगतिशील यथार्थवादियों के लिए लड़ते हुए, क्रांतिकारी भावना को जीवित और सक्रिय रखते हुए, हम विकास की एक सतत प्रक्रिया में एक नए शुल्क कल के निर्माण में बाधाएं या सीमा नहीं डालते हैं और हम विषय के चारों ओर इन नोटों तक खुद को सीमित करते हैं। अराजकतावादी समाज में अर्थव्यवस्था का संगठन या अराजकता की ओर क्रांतिकारी परिवर्तन के चरण के दौरान बिना किसी थकावट के दावे के साथ और उदारवादी सिद्धांत में योगदान के बिना सामान्य विचार और सामग्री के योगदान के बिना, मौलिकता के दावे के बिना।